Good morning with me English दोनों एक साथ।
Good morning with me maths दोनों एक साथ। तो आइए जानते हैं दोस्तों कुछ स्पेशल सीरीज के बारे में। ये कुछ मैंने स्पेशल सीरीज यहाँ पर लिखी हुई हैं। ये स्पेशल सीरीज एग्जाम में बार बार रिपीट होती हैं। इनके करने के काफ़ी सारे मेथड्स हो सकते हैं, लेकिन आज हम इसका ईजीएस्ट मेथड से इसको करने की कोशिश करेंगे। बस अगर आपको काउंटिंग करनी आती है तो आपको ये सीरीज आती है। तो करना क्या है आपको, one two three four five six seven, seven by eight answer. आपको क्या करना है, ऊपर के काउंट करने हैं, ऊपर के नंबर्स को ऐड करना है और बटे में लास्ट टर्म रख देनी है, बस आंसर आ जाएगा। चलिए इसको भी करते हैं, one two three four five six seven, seven by last term fifteen answer. अगर किसी को चेक करना हो तो कैलकुलेटर से कर भी सकता है। चलिए अब हम इसको देखते हैं, ये अपनी स्टैंडर्ड फॉर्म में अभी नहीं है। स्टैंडर्ड फॉर्म में लाने के लिए क्या करते हैं, सीरीज की फॉर्म में लाने के लिए क्या करते हैं, इसको हम वन इंटू टू लिख सकते हैं, two into three, three into four, four into five, five into six. आपको करना क्या है, काउंटिंग करनी है दोस्तों। One two three four five, five upon last term answer. चलिए इसको भी ऐसे ही करते हैं, one into three, three into five, five into seven, seven into nine, nine into eleven. आपको करना क्या है, बस काउंट करना है। One two three four five, five by eleven answer. तो गाइज अब इसको देखते हैं, इसको क्या करना है, one two three four five six, one two three four five six answer. तो गाइज ये कुछ स्पेशल सीरीज हैं जो कि बस काउंटिंग करने से ही सॉल्व हो जाती हैं। ये मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं, आप इनके जैसे और भी एग्जाम्पल्स लेके सॉल्व कर सकते हैं और आंसर्स को चेक कर सकते हैं। सीरीज में मैंने यहाँ एक एक का गैप लिया है, यहाँ दो दो का गैप लिया, आप तीन तीन का गैप, चार चार का गैप करके भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप आंसर चेक करेंगे तो आपका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर मिलेगा।
टुडेज कॉन्सेप्ट, आज हम डिस्कस करेंगे कुछ वर्ड्स। कौन-कौन से हमारे वर्ड्स हैं? Each, every, either and neither. इन चार वर्ड्स को हम डिस्कस करेंगे। और मुझे लगता है बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट होता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ईच और एवरी को सेम समझते हैं कि ईच और एवरी एकदम सेम है, लेकिन स्टूडेंट्स ईच एंड एवरी में डिफरेंस होता है। What is the difference? Difference क्या होता है ईच और एवरी में? देखो ईच और एवरी का अगर मैं आपको हिंदी मीनिंग बताऊं, हिंदी मीनिंग क्या है? प्रत्येक। अगर मैं बोलूं each student is very talented, और अगर मैं बोलूं every student is very talented, Each student is very talented, हर बच्चा बहुत टैलेंटेड है। Every student is very talented, हर बच्चा बहुत टैलेंटेड है। ये दोनों सेंटेंसेस मुझे एक जैसे लग रहे हैं क्योंकि मेरी, मेरी, मैंने अभी तक क्या पढ़ रखा था कि ईच और एवरी में चीज, ये दोनों सेंटेंसेस मुझे एक से दिख रहे हैं। क्यों? क्योंकि मुझे लगता था कि ईच और एवरी सेम है, बट ईच और एवरी में डिफरेंसेस हैं। दो डिफरेंसेस हैं, दो मेन डिफरेंसेस हैं, एक बार उनको डिस्कस करते हैं। First difference, difference number one, each को आप यूज करते हो दो लोगों के लिए या दो से ज्यादा लोगों के लिए। ईच को आप दो के लिए भी यूज कर सकते हो, दो से ज्यादा के लिए भी यूज कर सकते हो, लेकिन एवरी को आप दो से ज्यादा के लिए ही यूज करोगे, एवरी को आप दो के लिए यूज नहीं करोगे। फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, मैंने लिखा I have a pen in dash hand, मेरे पास पेन है हर एक हाथ में। अब मैं यहाँ पे क्या एवरी लगा सकती हूँ? नहीं लगा सकती। क्यों एवरी में नहीं लगा सकती? क्योंकि हाथ तो दो ही होते हैं और दो के लिए तो एवरी यूज ही नहीं होता। यहाँ पे आने वाला जो वर्ड होगा वो केवल और केवल ईच होगा, यहाँ पे आने वाला वर्ड हमारा एवरी नहीं होगा। अगर ऑप्शन में लिखा हुआ आता है both each and every, then that is not correct, only you can use each over here. I hope सभी को ये फर्स्ट डिफरेंस समझ में आया। दूसरे डिफरेंस की बात करते हैं। मैंने दो, मैंने चार सेंटेंसेस आप लोगों के सामने लिखे हैं, आप लोग मुझे बताएंगे कि कौन सा सेंटेंस सही है और कौन सा गलत है। ये चार सेंटेंसेस मैंने आप लोगों के सामने लिखे हैं, इनमें से तीन सेंटेंसेस हमारे सही हैं और एक सेंटेंस हमारा गलत है। Which is the wrong one, who is the culprit, कौन सा सेंटेंस गलत है? देखो, this is right, this is right, this is right, but this sentence is absolutely wrong. ये सेंटेंस हमारा गलत है। What is the reason, reason क्या है? तो ध्यान से समझो रीजन को। ईच और एवरी, ये जो ईच और ये एवरी है, तो ईच हमारा प्रोनाउन का भी रोल प्ले करता है और ईच हमारा एडजेक्टिव का भी रोल प्ले करता है। ईच हमारा प्रोनाउन भी होता है, ईच एडजेक्टिव भी होता है, लेकिन एवरी केवल और केवल एडजेक्टिव होता है, एवरी हमारा प्रोनाउन नहीं होता। तो यहाँ पे ईच स्टूडेंट, स्टूडेंट के बारे में बता रहा है, ये क्या हुआ एडजेक्टिव, और ईच तो एडजेक्टिव होता है, तो ये सेंटेंस एकदम सही है। एवरी स्टूडेंट, स्टूडेंट के बारे में बता रहा है, एवरी एडजेक्टिव होता है, ये सेंटेंस भी एकदम सही है। ईच ऑफ माय स्टूडेंट्स, यहाँ पे ईच क्या है, प्रोनाउन है और ईच प्रोनाउन होता है, this sentence is also correct. But this sentence every of my students, यहाँ पे एवरी प्रोनाउन का रोल प्ले कर रहा है, लेकिन एवरी तो प्रोनाउन होता ही नहीं है, तो ये सेंटेंस मेरा यहाँ पे गलत हो गया। What is the point of difference? Difference का पॉइंट क्या है कि ईच प्रोनाउन और एडजेक्टिव दोनों होता है, लेकिन एवरी हमारा केवल और केवल एडजेक्टिव होता है। बात करते हैं ईदर और नीदर की। ईदर का मतलब होता है वन आउट ऑफ टू Any one out of two, कोई भी एक दो में से। नीदर का मतलब क्या होता है? No one out of two या नन आउट ऑफ टू, दो में से कोई भी नहीं। ईदर का मतलब दो में से कोई एक, नीदर का मतलब दो में से कोई भी नहीं। आज हम पढ़ने वाले हैं कि each, every, either and neither, इन चारों वर्ड्स के साथ हम वर्ब कौन सी लगाते हैं, इन चारों वर्ड्स के साथ हम नाउन कौन सा लगाते हैं, इन चारों वर्ड्स के साथ हम वर्ब कौन सी लगाते हैं। बहुत बार एग्जाम्स में क्वेश्चंस देखे गए हैं जहाँ पे वर्ब में एरर होती है या जहाँ पे नाउन में एरर होती है। तो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड कि what kind of verb do we use, what kind of noun do we use. इन चारों के चारों के साथ जो आप वर्ब लगाते हो दैट इज सिंगुलर वर्ब। याद रखिएगा इस चीज को, ईच, एवरी, ईदर और नीदर, इन चारों के साथ जो आप वर्ब लगाते हो दैट इज सिंगुलर वर्ब। अब अगर each, every, either, neither, each, every, neither, neither, इन चारों के साथ आप के तुरंत बाद आप नाउन लगाते हो तो वो नाउन आप सिंगुलर लगाते हो। लेकिन अगर मैं बात करूं ईच, ईदर, नीदर, इनके बाद आपने ऑफ लगाया और फिर उसके बाद कोई नाउन लगाया तो वो नाउन जो होता है वो आपका प्लूरल आता है। वर्ब इनके साथ हमेशा और हमेशा सिंगुलर आएगी, लेकिन इनके जस्ट बाद नाउन आ रहा है वो सिंगुलर आएगा, और इनके बाद ऑफ लग रहा है फिर उसके बाद नाउन आ रहा है तो वो नाउन प्लूरल आएगा। कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, आप उनमें एरर आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे। So we have these four sentences. You will tell me what are the errors in this sentence. आप खुद से आइडेंटिफाई कीजिए, जब तक मैं आप लोगों को समझा देती हूँ error. H, each student are very talented. अभी हमने क्या पढ़ा, ईच के साथ वर्ब कौन सी आती है, ईच के साथ जो वर्ब आती है वो सिंगुलर आती है, तो यहाँ पे आर गलत है, यहाँ पे क्या आएगा, इज आएगा। Every person have to die, every के साथ वर्ब कौन सी आती है, सिंगुलर आती है, तो यहाँ पे हैव गलत है, यहाँ पे क्या आएगा, हैज आएगा। Either of the women, either of noun कैसा आता है, प्लूरल आता है, तो यहाँ पे क्या आएगा, W O M E N women आएगा। नीदर गर्ल्स, नीदर के बाद जस्ट नाउन आए तो वो सिंगुलर आएगा, तो यहाँ पे आने वाला वर्ड क्या होगा, नीदर गर्ल होगा। हमने सारे सेंटेंसेस में एरर करेक्ट किया, एक बार रिवीजन करते हैं। ईच, एवरी, ईदर, नीदर, चारों के साथ जो वर्ब आएगी वो सिंगुलर आएगी। ईच, एवरी, ईदर, नीदर, इन चारों के तुरंत बाद नाउन आ रहा है तो वो सिंगुलर आएगा। ईच, ईदर, नीदर, इन चारों के बाद अगर ऑफ आ रहा है और फिर नाउन आ रहा है तो वो नाउन हमारा प्लूरल आएगा। Students, you will learn a rule of English and a rule of maths regularly with us from now onwards.
तो गाइज अगर आपको सेशंस बहुत अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करना ना भूलें, और अगर आप ऐसी वीडियोस आगे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें
You will meet us every day at 7 a.m.
और शेयर जरूर करो।